स्वागत है दोस्तों आपके अपने चैनल ऑन स्टडी क्लास पर। मैं आज आप लोगों को b.a. में कॉपी किस तरह लिखे या कैसे लिखे इसके बारे में मैं खुद का अपना एक्सपीरियंस बताऊंगा और साथ ही में किस तरह से आप इसमें बहुत अच्छा कर सकते हैं इसके बारे में फुल्ली जानकारी दूंगा। मैं किसी का कॉपीराइट नहीं मारने वाला हूं, इसलिए आप लोग इसको ध्यान से देखेंगे। और दूसरी बात ये मैं कह देना चाह रहा हूं कि जिनको लग रहा है कि किसी भी दिन न पढ़े और b.a. में ज़्यादा अंक आ जाए, तो वैसे आदमी जो है वो वो छात्र हो या कोई भी हो, वो ये इस वीडियो को न देखे, क्योंकि ये वीडियो उनके लिए है जो कुछ न कुछ ज़रूर पढ़े, है ना, पढ़े और जा कर के एग्ज़ाम देने के बारे में सोच रहे होंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको मैं बता दूं कि आपका एग्ज़ाम जो भी होता है वो कुछ दिनों का गैप होता है, नहीं तो लगातार एक दो पेपर होता है। तो इस तरह से अगर गैप हो तो आप लोगों के पास टाइम रहता है। तो आप सबसे पहले उस चैप्टर में जा कर के क्या करेंगे, उसको पढ़ेंगे, जो भी आपको इम्पोर्टेंट लगे, कोई भी गेस से आप दस क्वेश्चन को खूब पढ़ेंगे, खूब पढ़ेंगे या ज़्यादा भी पढ़ सकते हैं, उसके बारे में जानकारी करेंगे। क्यों जानकारी करना है? क्योंकि क्वेश्चन किसी भी प्रकार से पूछा जाए आप उसी क्षेत्र में ना लिखिएगा। अगर उसी क्षेत्र में लिखते हैं तो उसके उस क्षेत्र का आपको कुछ न कुछ नॉलेज होना चाहिए, शब्द आपको पता होनी चाहिए। इसीलिए आपको सबसे पहला काम यही करना है कि आपको बुक किसी भी तरह का गेस आपको पढ़ते रहना है, ताकि उस सब्जेक्ट की ओर, उस विषय के प्रति आपको कुछ जानकारी हो। क्योंकि बिना जानकारी के आप कुछ एक शब्द, यानी कहने का मतलब आधा पेज अगर कह दिया जाए लिखने के लिए तो नहीं लिख पाते हैं। मैं जो कह रहा हूँ वो सही है, आप लोगों को लग रहा होगा तो आप लाइक भी कर सकते हैं, नहीं तो आगे चलिए हम बढ़ते हैं कि इसका स्टार्ट किस तरह से करें। तो सबसे पहला हमारा क्वेश्चन है कि आप लोग इसमें एक क्वेश्चन है कि कॉपी के कितने पेज भरे। पहला क्वेश्चन है कि कॉपी के कितने पेज भरे। तो कॉपी में आप लोग कितने पेज भरिएगा वो आपको मैं बता देता हूँ। कॉपी में कितने पेज भरना है, ठीक है। तो कॉपी में आपको कम से कम तीस पेज भर देना है।
कितने पेज? तीस पेज आपको भर देना है। आप इसके लिए विशेष जोर भी नहीं देना है, परंतु इसके लिए आपको थोड़ी सी अभ्यास करने की ज़रूरत है। अगर बाई चांस अगर अभ्यास आप नहीं किए हैं तो आप एग्जाम में जाएंगे तो घड़ी ज़रूर लेकर के जाएंगे। अगर घड़ी वहाँ पर नहीं हुआ तो आप क्या करेंगे, इसीलिए आप घड़ी कोई भी सिंपल घड़ी शायद ले जाने देता है तो आप ले करके जाएंगे, ताकि आपको समय के प्रति ज़रूर लगाव होगा कि हमारा ये क्वेश्चन बना हुआ है, ये नहीं बना हुआ है, इतना टाइम बचा हुआ है, मैं इसको किस तरह से हैंडल कर सकता हूँ। नहीं तो क्या होता है कि क्वेश्चन आपका छूट जाएगा और वैसे ही नंबर तो फिर आगे बढ़ने की चीज़ नहीं है। फिर आगे हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ कि अगला क्वेश्चन है कि कॉपी के पेज ज़्यादा किस तरह से भरें। दूसरा है क्वेश्चन आप लोग सुन लिए हैं कि कॉपी के पेज ज़्यादा किस तरह से आप भरेंगे। जैसे कि आप दो दिन में कितना याद कर पाइएगा, चार दिन में कितना याद कर पाइएगा, और उसके अकॉर्डिंग आपको पेज ज़्यादा भरना है। कॉपी के पेज ज़्यादा कैसे भरें, ज़्यादा कैसे भरें। अब देखेंगे, इस पर विचार करेंगे कि कॉपी का पेज ज़्यादा भरने के लिए आपको जो भी बातें जानकारी है, जैसे कि कोई भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाए, जो भी क्वेश्चन पूछा जाए, जैसे कि मान लेते हैं कि कोई क्वेश्चन पूछा कि मान लीजिए प्रथम विश्व युद्ध का क्या कारण है, क्या है, इस तरह से क्वेश्चन कुछ भी पूछा जाए प्रथम विश्व युद्ध से, तो प्रथम विश्व युद्ध के बारे में जितने भी जानकारी है इंट्रो में आप दे दीजिए। क्या कर दीजिए, इंट्रो में आप दे दीजिए दो या तीन पेज, आप आसानी से उसके बारे में जानते होंगे अगर कुछ पढ़े हैं तो। उसको पॉइंट नहीं बनाइएगा, इंट्रो में आप उसके सारे जानकारी को दे देंगे। उसके पश्चात आप इंट्रो को, इंट्रो में से ही आप पॉइंट बाय पॉइंट उसको अलग करेंगे, यानी कि पॉइंट दे दे करके आप उसको अलग-अलग निकालेंगे, जो कि आपको गेस में मिलेगा पॉइंट बाय पॉइंट। और मैं जो चाहूँगा कि आप लोग उसी में से निकालेंगे, ताकि आपका तीन, अगर तीन पेज भरे हुए हैं तो इसका पॉइंट बाय पॉइंट अगर निकालते हैं तो तीन पेज आराम से निकल जाएगा। तो कहने का मतलब आप जितना भी लिखेंगे इस में इंट्रो में, उसी हिसाब से आप पॉइंट को बढ़ा भी सकते हैं, और नॉलेज है तो पॉइंट को बढ़ा करके चार पेज करेंगे, कम से कम छः सात पेज आप लिखेंगे। एक क्वेश्चन का सात पेज अगर लिखते हैं तो क्लियर है, ठीक है। तो चलिए ये क्वेश्चन के लिए सात पेज आपको कम से कम लिखना है। करना क्या है, इंट्रो में पूरी बात लिख देनी है, उसके पश्चात उसी को पॉइंट बना करके आपको नीचे में पॉइंट की तरह दे दे करके आपको लिखना है। इससे क्या होगा कि आपको कॉपी ज़्यादा भरेगा और कम याद में हो जाएगा आपका काम। क्लियर? अब अगले पॉइंट, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि कॉपी किस तरह से लिखें, कॉपी को आप किस तरह से लिखेंगे, किस तरह से लिखें। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा कि आपके पास जानकारी है कि कॉपी किस तरह से लिखते हैं, तो आपको चौथाई छोड़ देनी है। चौथाई कहने का मतलब कि आप लोग जानते ही है कि जैसे कि ये चौथाई जो छूटा हुआ है कॉपी के लंबाई के अनुसार, यानी कि जो चौड़ाई होती है उसके हिसाब से आप लंबाई चौड़ाई देख लेना है और उस हिसाब से अपना चौथाई छोड़ देनी है। बहुत से बच्चे क्या करते हैं कि चौथाई को आधा से थोड़ा सा कम छोड़ देते हैं और थोड़ा ही में लिखते हैं और कहते हैं कि हमने 40 पेज लिख दिए, हमने इतना पेज लिख दिए। देखिए ये सब जो है वो ऐसा ही धारणा है, उससे लिखने से कुछ भी नहीं होता है, क्योंकि आपको सारे चीज़ पर ध्यान दिया जाता है। अगला जो चेक करने वाला है कहीं ना कहीं आप ज़्यादा एक्सपीरियंसफुल है, सो आप उसको बुद्धू नहीं बना सकते हैं, इसलिए जो लिखेंगे उसी हिसाब से आपको नंबर मिलेगा। क्लियर? तो चौथाई को आपको छोड़ करके अच्छे से लिखना, आप कैसे कैसे लिखना है उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। बात आपको करना यह है कि जो क्वेश्चन पहले आए, जो क्वेश्चन आपको याद है, जो क्वेश्चन एकदम आपको याद लग रहा है कि इसके बारे में हम ज़्यादा जानते हैं, ठीक है, जो क्वेश्चन अच्छे से क्या है याद है, पहले उसी को लिखिएगा, पहले उसे लिखे। अब देखिएगा कि जो क्वेश्चन आपको ज़्यादा लग रहा है, कि जैसे क्वेश्चन देखने के पश्चात आपको पता हो जाएगा कि कौन से क्वेश्चन के बारे में हमको ज़्यादा नॉलेज है, हम ज़्यादा लिख सकते हैं, उसी क्वेश्चन को स्टार्ट कीजिएगा। अब दूसरी बात यह है कि जब भी कोई भी आदमी कॉपी चेक करता है तो या अगर वो पहली बार किसी का कॉपी चेक कर रहा है, यानी कि उसी समय अभी बैठे हैं और चेक करना स्टार्ट कर रहे हैं, तो आप समझिएगा कि आपका वैसे भी अंक कम आने वाला है, क्योंकि वो स्टार्ट आप ही के कॉपी से कर रहा है। तो कभी-कभी सुनते होंगे कि हमने तो अच्छा लिखा था, ऐसे वैसे मेरा भी नंबर उससे कम आ गया। तो वो क्या होता है कि पहली बार कोई भी आदमी कॉपी चेक करने के लिए बैठता है ना, तो उस कॉपी को बारीकी से देखता है, बहुत अच्छे से देखेगा और जो आपका रियलिटी नंबर है उसी हिसाब से देगा। बात समझ पा रहे हैं? और जैसे जैसे ही कॉपी एक दो बढ़ने लगता है, उसका दिमाग जो है, कहने का मतलब कि वो फटाफट चेक करना की ओर बढ़ जाता है, मतलब उतनी नज़र नहीं दे पाता है। बात समझ पा रहे हैं? ये जो कॉपी चेक कर रहा है उसकी बात बता रहा है कि वो इसी तरह से करते हैं। तो वो पहले बार अगर कोई आपका कॉपी अगर उनके हाथ में लग गया तो ये निश्चित है कि कुछ नंबर आपके कट जाने वाले हैं। तो चलिए, ये कटने के बचाने के लिए तो आपको क्या करना है कि जो भी क्वेश्चन अच्छे से याद है पहले उसको लिख लेना है। तो आप वो देखेंगे, बारीकी से भी अगर देखें तो आप उसमें रफ दिखेगा नहीं उनको, तो उनको पता चल जाएगा कि इस बच्चे में इतना नॉलेज है, इसी हिसाब से लिखे होंगे आगे। क्लियर? तो अगर इसी हिसाब से आगे लिखे होंगे तो दूसरा पॉइंट आपको याद में रखना है कि आगे की राइटिंग जो है वो ख़राब नहीं करनी है। आगे की राइटिंग को अच्छा ही करना है, ख़राब नहीं करना है, ना बिगाड़ना है, ठीक है। इस तरह से दूसरे बातों को ध्यान में ज़रूर रखें कि आगे की राइटिंग ना बिगाड़ें, क्योंकि जिस आधार पर आपका नंबर देने वाले हैं वो तो पहले देख लिए हैं, तो इसी आधार से आगे वो बढ़ेंगे तो राइटिंग आपका देखेंगे भद्दा तो उस पर भी नंबर कट जाएगा। तो इसलिए आगे की राइटिंग को भी नहीं बिगाड़ना है और अच्छे से लिखना है। दूसरा बात मैं फिर से कहना चाहूँगा कि आप लोग जब तक एग्ज़ाम देना चाह रहे हैं, अगर नंबर ज़्यादा लाना चाह रहे हैं, तो आपको एक बात फिक्स करना है कि आपको कुछ ना कुछ पढ़ना ही होगा, क्योंकि बिना पढ़े आपके अंदर उतनी शब्द की क्षमता नहीं आ सकती है। बात समझ पा रहे हैं मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? क्योंकि जब तक आप पढ़ते नहीं है शब्द निकालना मुश्किल हो जाता है। इसलिए आपसे अनुरोध है कि आप टाइम निकाल करके कुछ ज़रूर पढ़ें और उसको पढ़ते रहेंगे जब तक एग्ज़ाम ना हो जाए, तो उसको ध्यान में रखेंगे ताकि वहाँ पर अच्छा लिख पाएंगे। नहीं तो लिखने में बहुत दिक्कत होती है, क्योंकि पेज भरना, एक पेज भरना मुश्किल हो जाता है जब उसके बारे में नॉलेज नहीं होता है। और इधर उधर की बात अगर लिखते हैं तो अगर आपको देखने वाला अगर देख लिया तो उसी हिसाब से सबका मार्किंग कर देंगे ना, बात समझ पा रहे हैं, उसी हिसाब से अकॉर्डिंग मार्किंग करना शुरू कर देंगे तो भी नंबर कटने की संभावना होती है। तो इसीलिए आपको अगर उसी के बारे में लिखना है, जैसे कि बता दिए कि अगर विश्व युद्ध के बारे में पूछा तो विश्व युद्ध के बारे में ही बताना है, कुछ भी बता सकते हैं मगर विश्व युद्ध के बारे में ही बताएंगे तो आपको नंबर ना कटेगा, ऐसा मैं कह रहा हूँ नहीं कटेगा, परंतु आप दूसरे अगर इधर उधर के पॉइंट पे चले जा रहे हैं तो आपका नंबर कट जाएगा। अगर वो देखते हैं तो उसी हिसाब से मार्किंग भी अगला का क्वेश्चन भी करना शुरू कर देंगे। इसलिए आपसे अनुरोध है कि आप ज़रूर क्वेश्चन को दो बार, चार बार, पाँच बार, दस बार ज़रूर देखें, ज़्यादा ना देखें, परंतु जो भी क्वेश्चन है उसमें से दस निकाल करके जो आपको इम्पोर्टेंट लगता है उसी को आप देखते रहें तो आपका नंबर एकदम अच्छा आएगा, मैं आपको कह रहा हूँ। तो चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। अगर हाँ आप लोगों को अगर कोई चाहिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट तो मैं इस चैनल पर डालते रहता हूँ, आप लोग उसको देख सकते हैं। और इस चैनल पर पहले से अपलोड भी है कुछ क्वेश्चन, आप उसको भी देख सकते हैं। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप लोगों को मेरी बात राय अच्छी लगी तो आप लोग इसको लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you for watching.